Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. Friends, आज इस वीडियो में हम करेंगे अपना एक सेशन जिसमें हम करेंगे कुछ 20 MCQs। 20 MCQs क्या होंगे गाइस? बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर एक ऐसा वीडियो लाओ जिसमें हम IUCN Status और Scientific name को कवर कर सकें। कहने का मतलब ये है कि जो आपने फ्लोरा फना पढ़ा, जिसमें आपने नेशनल पार्क पढ़े, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पढ़ी, बच्चों ने बोला कि सर हमें एक सेपरेटली लेक्चर चाहिए जिसमें हम <clears throat> wild life guard का, सॉरी वाइल्ड लाइफ गार्ड नहीं, अपना नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, ये दो चीज़ें हैं हमें मिल जाएं। तो मैंने उनको बोला कि फना लिख के पार्ट 2 सर्च करो JK practice का, तो आपको ये टॉपिक मिल जाएंगे। तो बच्चों को मेरे नोट्स भी मिले होंगे क्योंकि मैंने इस पर नोट्स भी प्रोवाइड किए थे, ठीक है, जब मैं ये टॉपिक पढ़ाया था मैंने फ्लोरा एंड फना वाला। सो गाइस, आज के इस वीडियो में करेंगे 20 MCQs, और इससे पहले भी हमारी एक ऐसी ही सीरीज सेम टू सेम आपको दिखेगी और वो 50 MCQs की है, वो अपलोड हुई थी। तो अभी तक उसको मैं नियर अबाउट अगर बात करूँ तो 20,000 बच्चों ने देख लिया अभी तक उस वीडियो को। अगर आपने नहीं देखी है तो देख लो। सो गाइस, मैं आपको बता दूं कि कुछ, अ, कॉपीज़ वगैरह हो रही हैं। मैं आपको बता दूं हमारे थंबनेल की कॉपी हुई है, इस पार्ट को आप देख रहे हो, ये कॉपी हो चुका है एक। तो हमारे चैनल पे कॉपी तो नहीं हुआ, किसी अनदर चैनल ने इसको कॉपी किया है। और हाँ, एक JK practice के नाम से एक और चैनल बन चुका है और जिसमें अभी तक 5 सब्सक्राइबर हैं और हमारी वीडियो जो है पूरी सेम टू सेम कॉपी कर दी हैं। 3 वीडियोस, अ, उसी ने अभी तक कॉपी कर दी हैं। तो यूट्यूब ने, अ, कॉपीराइट क्लेम भी दे दिया उनको। तो स्ट्राइक मैं देने की कोशिश कर रहा था बट स्ट्राइक हुई नहीं, बट मैं विद इन डेज मैं उसको स्ट्राइक ज़रूर करूँगा, ठीक है। तो सर्चिंग में आने के लिए लोग बड़ा कुछ करने को कर सकते हैं, पर बिना मेहनत के कुछ नहीं होता, ठीक है। अगर आज मैं यहाँ पे पहुँचा हूँ तो सिर्फ आपकी, अ, वजह से पहुँचा हूँ, क्योंकि अभी तक यहाँ पे मुझे आने के लिए अभी तक यहाँ पे इतना टाइम लग चुका है, यानी कि 1.5 साल के करीब करीब लग चुका है, ठीक है। तो चलिए आज का लेक्चर करते हैं स्टार्ट बिना टाइम वेस्ट किए। अब सभी बच्चे इस वीडियो को ध्यान से सुनेंगे, ठीक है, क्योंकि चीज़ें यहाँ पे आपको MCQs के अलावा भी बड़ी सारी सीखने को मिलेंगी, ठीक है। तो बोल रहा है कि which of the following national park is the largest national park of India. बताइए जरा इसका जल्दी से आंसर कि इंडिया का सबसे बड़ा लार्जेस्ट नेशनल पार्क कौन सा है? क्या वो जिम कॉर्बेट है, गिर फॉरेस्ट है, काजीरंगा है, या फिर आपका हेमिस है, ठीक है। तो जिम कॉर्बेट तो नहीं है, जिम कॉर्बेट का एक और नाम है, अगर वो आपको नाम पता हो तो जल्दी से उसको कमेंट में बताइए।
लाइव चैट जो चल रहा है। जिम कॉर्बेट जो नेशनल पार्क है एक ओल्डेस्ट पार्क है, ठीक है। इसका अनदर नेम है, बताइए ज़रा जल्दी से अगर किसी को पता है। गिर फॉरेस्ट है जो, इसमें आपका साइटिक लाइन है। काजीरंगा जो इसमें आपका वन हॉर्न रिनो है यहाँ पे, और ये आपका असम में है, ठीक है। और हेमिस, हेमिस जो नेशनल पार्क है ये इंडिया का लार्जेस्ट नेशनल पार्क है, और ये है कहाँ पे? आपका लद्दाख में है, लद्दाख यूटी में है, ठीक है। इसके बारे में थोड़ी और चीज़ें अगर मैं बात करूँ जानने की, <clears throat> Hemis national park का जो एरिया मैं आपको पहले बता दूं, जब हमारी जे एंड के स्टेट थी तब ये जे एंड के का सबसे बड़ा पार्क था, जे एंड के का भी और इंडिया का भी। बट अब यूटी है, अब हमारा ये वाला नहीं है, अब ये लद्दाख का है। अभी भी Jkssb बोलती है कि फाइव नेशनल पार्क हैं, तो देखिए फाइव नहीं है, फोर ही हैं, बट उन्होंने अपने ऑप्शन में अभी भी सात रखे हैं। इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न है बच्चों को, ठीक है। सो जो हेमिस नेशनल पार्क है इसमें जो डायनेस्टी है यानी कि स्पीशीज़ की बात करूँ, रिजर्व रखा गया है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा स्नो लेपर्ड, ठीक है। ध्यान से सुने ये लेक्चर सभी बच्चे, स्नो लेपर्ड, ठीक है। और जो स्नो लेपर्ड है ये आपको हेमिस नेशनल पार्क में दिखेगा। इस्टेब्लिशमेंट अगर इस पार्क की करूँ तो वो ही थी आपकी नाइनटीन एटी वन में, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ कि इसका IUCN Status क्या है तो वो आपका है वल्नरेबल, वल्नरेबल, ठीक है। तो कहीं पे नेट पे आपको शायद इंडेंजर्ड भी दिखाएगा इसका, ठीक है। और एरिया अगर मैं बात करूँ तो four thousand four hundred square kilometre इसका एरिया है, ये इसका एरिया है इतना, ठीक है। तो बस आपने इसका इतना ही नाम याद रखना है। बाकी स्नो लेपर्ड का जो Scientific name है आपसे पूछा भी जा सकता है, ऐसी बात नहीं है, Jkssb पूछ सकती है कि स्नो लेपर्ड कहाँ पे रिजर्व है। स्नो लेपर्ड का जो Scientific name है वो आपका है पैंथेरा टी एच, पैंथेरा अनशिया, ठीक है। ये इसका Scientific name है। IUCN Status हो गया कि वल्नरेबल है, इस्टेब्लिशमेंट इसकी नाइनटीन एटी वन में हुई, और पैंथेरा यूनिशिया इसका Scientific name है। एरिया आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि वो रहा when did Dachigam national park was upgraded into national park. Dachigam जो national park wild life sanctuary थी, पहले ये डाचीगाम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी थी और इसको अपग्रेड कर दिया गया नेशनल पार्क में। ये काम कब किया गया बताएं ज़रा जल्दी से।
सो गाइस ये किया गया आपका 1981 में, ठीक है। 1981 में इस्टेब्लिशमेंट किसकी हुई? डाचीगाम नेशनल पार्क की। और डाचीगाम नेशनल पार्क है कहाँ पे है, जल्दी से बताएं, डाचीगाम नेशनल पार्क कहाँ पे है? तो ये आपका श्रीनगर में, श्रीनगर में, ओके। उसके बाद कि इसका एरिया की अगर मैं बात करूँ तो 141 है स्क्वायर किलोमीटर। और उसके बाद अगर इसकी बात करूँ आया इसका जो, अ, यहाँ पे जो आपका रिजर्व रखा गया है आपका, वो है आपका हंगूल, कश्मीरी स्टैग, हंगूल जिसको हम कश्मीर स्टैग बोलते हैं, स्टैग, ठीक है, जो आपका जे एंड के का एनिमल है, स्टेट एनिमल है। और यहाँ पे आपको बड़ी बात यह है कि ब्लैक बुलबुल भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, ब्लैक बुलबुल। गाइस आपने जो हमारा 50 वाला क्वेश्चन है वो देखा होगा, जिसमें हमने 50 MCQs करवाए थे, उसमें मैंने सारे क्वेश्चन करवाए हुए हैं, ठीक है। ये एक ऐसी सीरीज़ है क्योंकि आने वाले जो Jkssb के एग्ज़ाम हैं, जैसे आपका यूनियर असिस्टेंट का हो गया, फाइनेंस काउंटर असिस्टेंट का एग्ज़ाम है, क्योंकि फ्लोरा फना तो उनको भी है, जिनको भी फ्लोरा फना है तो उनके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जैसे फाइनेंस सब इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम हो गया, उन एग्ज़ाम के लिए है, ठीक है। और कश्मीरी स्टैग बोला जाए तो स्टेट एनिमल है, ठीक है आपका। और यहाँ पे आपको एक बड़ी चीज़ ये है कि आपको यहाँ पे गोल्डन ईगल देखने को मिलेगी, गोल्डन ईगल, ठीक है। अगर आप ये पॉइंट नोट करना चाहते हो तो कर सकते हो, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है कि इसका IUCN Status क्या है। बच्चे ये बोल रहे थे सर IUCN Status पे वीडियो लाओ, और इसका आपको देखो एक जगह पे मतलब कि आपको ना, आप देखो क्या कह सकते हैं, अगर मैं इसका आपको बताता हूँ, इसका जो IUCN Status है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। नेट पे देखोगे आप तो आपको शायद इसका इंडेंजर्ड भी मिलेगा और क्रिटिकली इंडेंजर्ड भी मिलेगा। और Jkssb पता नहीं किसको राइट ऑप्शन बना देगी, इस चीज़ का नहीं पता है, ठीक है। अगर मैं ऑफिशियल की बात करूँ तो इसका क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है। तो इसका नाम आपको पता है हेमिस नेश-, जो आपका डाचीगाम नेशनल पार्क का जो नाम पड़ा था वो आपका 10 विलेजेस की नाम पे रखा गया है, 10 विलेजेस पे। और अगर इसमें बात करूँ फ्लाई कैचर भी आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, ओके। अब बड़ी बात आती है कि इसका Scientific name क्या है हंगूल का। हंगूल का जो Scientific name है वो है आपका Cervus, S E R B U S, S E R B U S, Cervus elaphus. इतना अच्छे से नहीं लिखा जा रहा, इलेफस हंगलू, हंगलू, ठीक है, ये इसका Scientific name है, ठीक है। उसके बाद चलिए next question, Jammu and Kashmir union territory bird Khalis pheasant found in which area. Khalis pheasant आपको पता है कि हमारा ये अब स्टेट बर्ड है, यानी कि जे एंड के यूटी का स्टेट बर्ड है, और अभी 2022 में ही, 2021 में ही इसको रखा गया है अक्टूबर के मंथ में। <clears throat> तो ये आपको बोल रहा है कि देखने को कहाँ पे मिलेगा, ठीक है। तो ये आपका क्या जसरोटा में देखने को मिलता है, काजीनाग में देखना है, अवेरा उरू में मिलेगा या फिर ऑल ऑफ the this में मिलेगा। तो ये आपको सभी के सभी में देखने को मिलता है, तो राइट ऑप्शन इसका डी हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद बोलता है कि IUCN Status क्या है, IUCN Status क्या है खालिस फीजेंट का। अगर किसी को पता है इसका आंसर तो कमेंट बॉक्स में बताएं जल्दी से। क्या वो वल्नरेबल है, लीस्ट कंसर्न है, इंडेंजर्ड है या फिर क्रिटिकल इंडेंजर्ड है। फाउंड कहाँ पे होता है ये खालिस फीजेंट, मैंने आपको बताया था जसरोटा, काजीनाग और वेरावीरू में, ठीक है। इन जगह पे आपको ये देखने को मिलेगा। और इसका जो, अ, स्टेटस है वो है आपका least concern, okay, least concern इसका स्टेटस है। उसके बाद क्वेश्चन आता है कि IUCN Status क्या है मारखोर का। दोस्तों ये क्वेश्चन भी अभी असिस्टेंट कंपाइलर के एग्जाम में पूछा गया था। IUCN status of markhor found in Kazinag national park in Baramulla district of Jammu and Kashmir. तो बताइए इसका, अ, स्टेटस क्या है जल्दी से। लीस्ट कंसर्न है, वल्नरेबल है, नियर थ्रेटेंड है या फिर क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है। तो गाइस जो इसका काजी मारखोर का, इसका मारखोर का जो है ये आपको बता दूं मैं, पाकिस्तान का नेशनल एनिमल है, ठीक है, गोट की तरह है, पाकिस्तान का नेशनल एनिमल है। और अगर आपका जो काजीनाग है नेशनल पार्क आपका है कहाँ पे, बारामूला डिस्ट्रिक्ट में है और कैपिटल सिटी श्रीनगर से seventy two, seventy five kilometre की दूरी पर है। और मारखोर का जो Scientific name है वो है आपका कैप्रा फैल्सोनरी, ठीक है। और एरिया इसका 42 स्क्वायर किलोमीटर ही है और इसका जो स्टेटस है वो आपका नियर थ्रेटेंड है, ठीक है, नियर थ्रेटेंड है, ओके। तो उसके बाद चलिए next question, Hoon spring located in which district of Jammu and Kashmir. ये भी क्वेश्चन देखने को मिला है Jkssb के एग्जाम में। खून जो स्प्रिंग है ये लोकेटेड है आपका कौन सी डिस्ट्रिक्ट में, बुडगाम में है, उधमपुर में है, जम्मू में या फिर रामबन में। तो ये आपका उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। ये पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। IUCN status of musk deer, musk deer का IUCN Status पूछ रहा है। दोस्तों जो मस्क डियर है ये आपको फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता होना चाहिए आपको दिखेगा कहाँ पे, तो ये मस्क डियर आपको दिखता है, आपको बताइए ज़रा कौन से पार्क में दिखेगा। तो ये दिखेगा आपका सलीम अली, सलीम अली नेशनल पार्क में। अब बात आती है कि जो सलीम अली नेशनल पार्क था, इस्टेब्लिशमेंट कब हुई इसकी? सर इसकी इस्टेब्लिशमेंट मानी जाती है 1992 में, ठीक है। सबसे मतलब कि पहले, अ, अभी जो मतलब कि लास्ट में इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई, ठीक है। स्पीशीज़ यहाँ पे मस्क डियर देखने को मिलता है। मस्क डियर का जो Scientific name होता है वो जिसको बोलते हैं हम मॉस्चस। देखिए इन पे क्वेश्चन Jkssb पूछ चुकी है, इसलिए मैं पॉइंट आपको लिखवा रहा हूँ, मोस्चस, M O S C H U S, ठीक है। और, और ये जो, अ, आपका पार्क है, मैं आपको बता दूँ सलीम अली जो नेशनल पार्क था ये एक स्प्रिंग, अ, गोल्फ स्प्रिंग भी रह चुका है, स्प्रिंग गोल्फ कोर्स भी रह चुका है, ठीक है। किस ईयर में? 1998 से लेके 2001 तक, ठीक है। गोल्फ स्प्रिंग की अगर बात की जाएगी तो आपका सब सलीम अली नेशनल पार्क है। और सलीम अली जो नेशनल पार्क है ये आपका श्रीनगर में है, इसको सिटी फॉरेस्ट नेशनल पार्क भी बोला जाता है। और ये एक ऑर्निथोलॉजिस्ट के नाम पर रखा गया था, यानी कि मिस्टर सलीम मौजूदीन अब्दुल अली, जो कि बर्ड मैन ऑफ इंडिया, ये एक पर्सनैलिटी से भी क्वेश्चन बन सक-, सकता है, ठीक है। Scientific name हो गया, एस्टेब्लिशमेंट डेट होगी, और आपका आता है कि इसका स्टेटस क्या है। स्टेटस इसका ये है कि ये इंडेंजर्ड है, ठीक है, इंडेंजर्ड है, ओके। Scientific name भी बता दिया मैंने, बस चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब पूछ रहा है कि IUCN Status क्या है ब्राउन बियर का। IUCN Status क्या है ब्राउन बियर का, क्या वो इंडेंजर्ड है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, लीस्ट कंसर्न है, या फिर वल्नरेबल है। सबसे बड़ी बात ये आती है कि ब्राउन बियर आपको देखने को कहाँ पे मिलेगा, किस पार्क में दिखेगा आपको, तो ये दिखता है आपको किश्तवाड़ नेशनल पार्क में। गाइस आज संडे था, आज आपका डिस्ट्रिक्ट वाइज सीरीज नहीं चली, तो ये आपका किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में है। और इसका एरिया की अगर मैं बात करूँ तो वो आपका सबसे ज़्यादा है यूटी वाइज में, मतलब कि यूटी के जो पार्क्स हैं सारे, डैचिंगम हो गया, काजीनाग हो गया, सलीम अली हो गया, किश्तवाड़ हो गया, तो सबसे ज़्यादा इसका ही एरिया है। तो यही यूटी का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है, ठीक है। इसकी जो एस्टैब्लिशमेंट है वो 1990 में मानी जाती है, ठीक है, 1990 को। और यहाँ पे बड़ी बात यह है कि आपको स्नो कोक भी देखने को मिलता है, स्नो कोक, ठीक है, स्नो कोक। और जो यहाँ पे ब्राउन बेयर है इसका जो Scientific name है वो क्या है, अगर किसी को पता है बताइए जल्दी से। तो स्नो कोक का साइंटिफिक जो नेम है वो है आपका, जिसको पता है वो लिखिए, उर्सस रेक्टोस, ठीक है, ये इसका Scientific name है। तो इसका जो स्टेटस है वो भी आपका इंडेंजर्ड है, ठीक है। और इस्टेब्लिशमेंट इसकी 1990 में हुई थी। अब ये बोल रहा है कि मस्क डियर का Scientific name बताइए। मस्क डियर का जो कि आपको सलीम अली यानी कि नेशनल पार्क में आपको श्रीनगर में मिलेगा। देखिए क्वेश्चन आपको इसी तरह से बन सकता है jkssb में, ठीक है, क्वेश्चन आपको इसी तरह से बन सकता है jkssb में। पूरा डिटेल में घुमा फिरा के पूरा jkssb level में मैंने क्वेश्चन रखे हैं कि मिल जाए बच्चों को। देखिए पैंथीरा यूनिशिया जो नाम है ना सर, आपने बनाया है स्नो लेपर्ड का है, ठीक है। यूरेसस एरेक्टोस जिसका नाम बताया तो सर ये ब्राउन बेयर का है। अब बताइए दो ऑप्शन बचे, इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो आपका मोस्चस होगा। मोस्चस जो है Scientific name है किसका, मस्क डियर का। और ये वाला किसका है, ये नाम है, अ, मारखोर का, मैंने बताया भी आपको, ठीक है। सो इसके बारे में हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि मस्क डियर के सलीम अली के बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं। अब क्वेश्चन आ रहा है कि snow cock found in which national park of Jammu and Kashmir union territory. Snow cock जो है आपको किस नेशनल पार्क में देखने को मिलेगा, किश्तवाड़ में, काजीनाग में, डचीगाम में या फिर सिटी में। तो अभी इसके बारे में मैंने बता दिया आपको, ये मिलेगा आपको किश्तवाड़ नेशनल पार्क में, ठीक है। और बड़ी बात यह है कि स्नो लैप, स्नो, चलो इसके बारे में आगे बात करते हैं। हंगुल प्रोजेक्ट कब स्टार्ट किया गया, ये क्वेश्चन भी आपसे बन सकता है क्योंकि हंगुल जो है आपका एक नेशनल एनिमल है, सॉरी स्टेट एनिमल है जो कि आपका J&K का है, तो इस पर क्वेश्चन बन सकता है। हंगुल प्रोजेक्ट जो था ये 1970 में स्टार्ट किया गया। उसके बाद है कि Scientific name of snowcock, snowcock का Scientific name क्या है। स्नोकोक का जो Scientific name है, देखिए अभी, अ, जो स्टेटस है ना, अब आपको लगेगा सर मैंने इंडेंजर पढ़ा है, ये पढ़ा है, वो पढ़ा है। अब देखिए स्टेटस पे हम कुछ कह नहीं सकते क्योंकि ये एक ऑफिशियल से डाटा नहीं मिल रहा है, तो मुझे IUCN से मिला, जो मेरे को पता था मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अगर आपको कहीं से मिलता है तो आप रख सकते हो, ठीक है। अब ये कभी-कभी हंगुल का भी इंडेंजर बताता है, तो आपको एक जगह नहीं बताएगा, कभी आपको क्रिटिकली बताएगा, कभी आपको इंडेंजर बताएगा, ठीक है। पर जो मार्खोर का है वो नियर थ्रेटन ही है, मैं आपको बता दूँ। तो Scientific name of snowcock, snowcock जो आपको कहाँ पे मिलती है, ये आपको मिलती है किश्तवाड़ नेशनल पार्क में, ठीक है। ये मैंने अभी पढ़ाया आपको। मॉस्चस आपका कहाँ पे है, इसको बोलते हैं सर मस्क डियर। मॉस्चस यानी मस्क डियर आपको मिलेगा सलीम अली में। और टेट्रागैलोस, पेट्रोपस, पेट्रोपाइस में आपको बता दूँ ये एक वर्ड है, ठीक है, पटेरो, पटेरोपस ये आपका आ, या ये कौन सा वर्ड है, जो एसीपीट्राइड है ये आपकी ईगल है, ठीक है, ईगल का Scientific name है, ओके। और ये जो है ना टेट्रा, टेट्राओगैलस जो है इसका नाम है स्नोकोक, ठीक है। स्नोकोक को ब्राउन बेयर आपको वहीं पे मिलेगी देखने को। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो किश्तवाड़ नेशनल पार्क, पार्क है यहाँ पे आपको वाइट चेक्ड बुलबुल भी दिखेगी, वाइट चेक्ड बुलबुल, ठीक है, वाइट चेक्ड बुलबुल है जो आपको देखने को मिलती है किश्तवाड़ नेशनल पार्क में। अब बोलता है कि Salim Ali national park establish in which year. Salim Ali जो नेशनल पार्क था वो किस ईयर में एस्टैब्लिश्ड हुआ था? क्या वो 1981 में हुआ था, 1987 में हुआ था, या 2000 में हुआ था, या फिर वो आपका 2010 में हुआ था? बताइए ज़रा। तो गाइस इसमें से वो ऑप्शन ही नहीं है जिसमें वो एस्टैब्लिश हुआ था। कौन सा? सलीम अली। जी हाँ दोस्तों, सलीम अली वाला यहाँ पे ऑप्शन ही है। वो हुआ था आपका 1992 में, जो कि ऑप्शन नहीं है, तो वो गलती से नहीं हुआ यहाँ पे टाइप, ठीक है, तो यहाँ पे रखना है उसको। Kishtwar national park establish in which year? Kishtwar जो नेशनल पार्क था वो किस ईयर में एस्टैब्लिश हुआ? तो ये मैंने बता भी दिया, किश्तवाड़ जो नेशनल पार्क की जो इस्टेब्लिशमेंट थी वो आपकी 1990 में हुई थी। अब कोई डाउट तो नहीं है नेशनल पार्क के related. Salim Ali wildlife sanctuary located in which state या UT of India? Salim Ali wildlife sanctuary not national park, कौन सी डिस्ट्रिक्ट स्टेट या फिर यूटी में लोकेटेड है इंडिया की? अभी सेंट्रल लेवल का क्वेश्चन बन सकता है। चंडीगढ़ में है, जम्मू कश्मीर में है, गोवा में है या फिर दिल्ली में है? जल्दी से बताएं इसका answer. Salim Ali wildlife sanctuary जो है वो लोकेटेड कहाँ पे है? तो वो आपकी, जो भी बच्चे गोवा आंसर बता रहे हैं वो बिल्कुल सही है, option C is the correct option, Goa आपकी स्टेट है। Scientific name of brown bear, और जो गोवा है सबसे छोटी स्टेट है। Scientific name पूछ रहा है कि ब्राउन बियर, ब्राउन बियर सबसे पहली बात है कि ब्राउन बियर आपको दिखेगा कहाँ पे? सर ब्राउन बियर जो हमें है ये दिखेगा हमें आ, किश्तवाड़ नेशनल पार्क में। कैप्रा फैल्सनो, फैल्सोनेरी तो नहीं है, मॉर्चस नहीं है, ये सर मस्क डियर का है, ये गलत हो जाएगा। टेट्राग्लोसिस स्नोकोक का है, ये गलत हो जाएगा। बच्चे ऑप्शन दो, तो ये यूरेसस एरेक्टोस जो है ये ब्राउन बेयर का Scientific name है, ठीक है। उसके बाद है कि Kishtwar national park, question double हो गया क्या? हाँ क्वेश्चन डबल हो गया गाइस।
यहाँ पे आना था कि डैचिगम नेशनल पार्क का, ठीक है। डैचिगम किश्तवाड़ को रहने दो, यहाँ पे आएगा आपका डैचिगम। डैचिगम जो नेशनल पार्क था वो कब एस्टेब्लिश हुआ था? क्या वो 1992 में हुआ था, 1980 में हुआ था, 1981 में हुआ था या नन में? बताएं ज़रा इसका आंसर। तो जो डैचिगम नेशनल पार्क था, जो भी बच्चे ऑप्शन सी मार्क कर रहे हैं वो बिल्कुल सही, डैचिगम 1981 में। Forest department of Jammu and Kashmir establish in which year? Forest, देखिए क्वेश्चन इस तरह से आते हैं, ठीक है, क्वेश्चन इस तरह से आते हैं एग्जाम में, मैंने देख लिए। Forest department J and K establish in which year to protect conservation. Conservation रखने के लिए J and K forest department की स्टैब्लिशमेंट हुई किस ईयर में हुई थी? क्या वो नाइनटीन सेवेंटी एट में हुई थी, नाइनटीन एटी में, नाइनटीन एटी एटी थ्री में हुई थी, या फिर वो आपकी 2010 में हुई थी? तो 2010 में आपकी आ, मैं आपको बता दूं J and K J and K state forest policy आई थी। ये क्वेश्चन भी हमने अब डाला था स्टेट फॉरेस्ट पॉलिसी वाला, बट क्वेश्चन पूछ लिया एग्जाम ने, ठीक है, 2010 में। ये क्वेश्चन आंसर तो नहीं है। 78 में क्या हुआ था? 78 में आपका J and K state forest corporation establishment हुआ, यानी कि कॉरपोरेशन एक्ट पास किया गया 98 में, J and K state forest corporation act 1972 में। तो ये तो नहीं है, तो ऑप्शन इसका है 8083, ठीक है। यहाँ पे आपका स्टैब्लिश हुआ J and K forest department. ये तीन डेटें याद रख लेना, एग्जाम में आपसे कोई भी पूछी जा सकती है। उसके बाद बोलता है कि हीरपुरा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एस्टैब्लिशमेंट हुई थी किस ईयर में? हीरपुरा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो किस ईयर में एस्टैब्लिशमेंट हुई? सबसे पहले बात आती है कि Hirpora wildlife sanctuary located कहाँ पे है, ठीक है, लोकेटेड कहाँ पे है? क्या वो आपकी शोपियान, ऑप्शन तो नहीं था वैसे, मैं मुंह से निकल गया, शोपियान में आपकी, ठीक है, शोपियान डिस्ट्रिक्ट में ये लोकेटेड है। और इस्टेब्लिशमेंट इसकी मानी जाती है 90, बताइए ज़रा इसका आंसर, स्टैब्लिश सभी बच्चे इसका आंसर करेंगे, ठीक है। एरिया इसका 341 है। तो आपको बस इतना जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, अगर यहाँ पे कोई मेन स्पीशीज़ है उसका नाम याद रखना है, बाकी आपने इसका देखना है कि डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे है इसकी, और इसका कोई अनदर नेम तो नहीं है, बस ये याद रखना है। और साथ में अगर ये याद रखना है अनदर नेम, और साथ में एक चीज़ और याद रखनी है आपने, हम्म, कि स्टैब्लिशमेंट डेट, ठीक है, ये रखनी है। तो इसकी 1987 में स्टैब्लिशमेंट हुई थी।
सो गाइस ऑप्शन में इसका वो जो नहीं है, वो जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का ऑप्शन यहाँ पे होना चाहिए था वो यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें नहीं है। तो बताइए ज़रा क्या है इसका राइट ऑप्शन। अगर किसी को पता है कि दक्सम जो है एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, इसका अनदर नेम क्या है? ऑप्शन में मुझे पता है नहीं है, अगर ई ऑप्शन होता तो नन ऑफ दिस होता, ठीक है, वो यहाँ पे इसका ऑप्शन नहीं है। ए बी सी डी कोई भी नहीं है इसमें से ऑप्शन। तो बताइए ज़रा नाम बताइए उसका। तो दक्सम का जो अनदर नेम है वो है आपका, यानी कि जो राजपेरियन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसका बोलते हैं दक्सम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। इसको मैं ठीक कर दूंगा जब पीडीएफ दूंगा, दो क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। और होकर सर बच्चे, हाँ एक बच्चे को डाउट था कि सर होकर सर जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है क्या ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है या फिर वेटलैंड है? तो ये दोनों है आपकी, ये वाइल्ड लाइफ भी है और आपका वेटलैंड भी। उसको वेटलैंड होकर सर नहीं बोलते, होकेरा बोलते हैं, होकेरा वेटलैंड, होकेरा वेटलैंड बोला जाता है, ठीक है। और जसरोटा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको पता है कठुआ में है, त्रिकुटा आपकी रियासी डिस्ट्रिक्ट में है। और तजबस को क्या बोलते हैं? तजबस जो है आपकी एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, इसका अनदर नेम क्या है? तजबस जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इसका एक और नाम है, ये भी एग्जाम में बड़ी बार पूछा गया है, बताइए ज़रा किसी को अगर याद है तो। तो तजबस जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इसका अनदर नेम क्या है? बलतल। क्या है? बलतल, ठीक है। और दक्सम का अनदर नेम क्या है? राजपेरियन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। सो गाइस कैसे लगे आपको ये क्वेश्चन? अगर अच्छे लगे हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना, और चैनल पे न्यू हो तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और समझ लो। सी गाइस देखो मैंने तो बोल दिया क्योंकि मेरे पास जो नोट्स बनाए थे जिसमें मैंने आपको वीडियो डाली थी उसमें मैंने करवाए थे फिफ्टीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जिसमें आपकी लद्दाख की भी थी। अब मैंने बोला था कि जे एंड के की सिर्फ थर्टीन हैं, ठीक है। अब आप वो पी यूट्यूब नेट पे अगर सर्च करोगे, देखिए ऐसे ऐसे कोई वेबसाइट पे ट्रस्ट नहीं किया करो, या तो कोई ऑफिशियल वेबसाइट हो जिस पे आपको ट्रस्ट हो तो ऐसे कर लिया करो, या तो फिर विकीपीडिया देखा करो, तो कई बार विकीपीडिया और या फिर कोई ऑफिशियल वेबसाइट पे देखा करो, तब ये यकीन किया करो। सो गाइस थर्टीन तो मेरे पास पड़ी हुई है, पर आप जब भी साइट पे सर्च कर रहे हो तो या तो आपको फोर्टीन दिखा रहा है या तो फिर आपको ट्वेल्व दिखा रहा है, ठीक है। तो आप मान के चलो कि ट्वेल्व है, ठीक है। अब देखते हैं Jkssb कहीं फोर्टीन ना कर दे, अगर नेशनल पार्क फाइव कर सकती है तो वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी फोर्टीन भी कर सकती है, ठीक है। इतनी बात आप याद रख लेना, बाकी आप खुद समझदार हो, ठीक है। सो रखते हैं इस वीडियो को यहीं तक, फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में कल एक नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care and God bless you to all of you.